अभी तक हमने प्रकाश के अपवर्तन की घटना को इस कांच के गुटके से समझा। हमने देखा जब प्रकाश की किरण इस कांच के गुटके में आपतित होती है और इससे बाहर निकलती है तो उसके दिशा में कोई परिवर्तन नहीं होता। मतलब जो आपतित किरण है और निर्गत किरण, इनके दिशा एक ही होती है, ये दोनों एक दूसरे के समांतर होते हैं, बस ये थोड़ा सा शिफ्ट हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस कांच के गुटके के आमने सामने वाले फलक यदि हम देखें तो ये समांतर हैं। इस फलक के समांतर ये फलक है, चाहे ये दोनों को देखो ये दोनों भी समांतर हैं। इसलिए आपतित किरण और निर्गत किरण ये दोनों एक दूसरे के समांतर होते हैं। यदि मैं इस कांच के गुटके के बदले एक ऐसी वस्तु लूं जिसके आमने सामने के फलक एक दूसरे के समांतर ना हो बल्कि एक दूसरे से कोई कोण बनाते हों, जैसा कि ये PRISM, ये PRISM भी एक पारदर्शी माध्यम है। हम देख सकते हैं ये कांच का बना हुआ PRISM है। इसमें हम देख सकते हैं ये आयताकार फलक है। ऐसे आयताकार पृष्ठ इस PRISM में तीन है, एक, दो और ये तीन, और इसमें दो त्रिभुजाकार पृष्ठ भी हैं, ये एक और ये दूसरा। इसका मतलब PRISM एक ऐसा पारदर्शी माध्यम है जो कि तीन आयताकार पृष्ठ से और दो त्रिभुजाकार पृष्ठ से बंधा हुआ है। ये जो त्रिभुजाकार पृष्ठ हैं ये तो एक दूसरे के समांतर हैं, पर ये जो आयताकार पृष्ठ हैं ये एक दूसरे के समांतर नहीं हैं, बल्कि एक दूसरे से कोई ना कोई कोण बनाते हुए हैं। मतलब इस प्रकार का यदि हम PRISM लें तो इसके दो पृष्ठ आयताकार वाले एक दूसरे से 60 डिग्री का कोण बनाते हुए होंगे, और ये दोनों पृष्ठ जो एक दूसरे पर झुके हुए हैं, चाहे आप इधर दो देखें या इधर दो PRISM देखें, ये सारे एक दूसरे से 60 डिग्री का कोण बनाते हुए हैं। ये दोनों पृष्ठों को हम अपवर्तक पृष्ठ कहेंगे क्योंकि इन्हीं में से प्रकाश का अपवर्तन होगा। और जब हम प्रकाश की किरण इस PRISM से पार करवाते हैं तो क्या इसमें भी अपवर्तन उसी प्रकार से होगा जैसा कि इस कांच के गुटके में हुआ था? इसको चेक करने के लिए हम एक लेज़र लाइट लेंगे, इस लेज़र लाइट को इस PRISM से पार करवाएंगे और देखेंगे क्या प्रकाश उसी प्रकार अप-, अपवर्तित होता है। इसके लिए सबसे पहले हम इस कमरे को अंधेरा कर देते हैं।
अभी जो हमने लेजर लाइट और PRISM के साथ प्रयोग देखा, उसका सैद्धांतिक चित्र बनाएं तो वो कुछ ऐसा दिखेगा, जहां ए बी सी ये रिप्रेजेंट करता है PRISM को, और ये पी क्यू जो किरण इस PRISM पर पड़ रही है वो किरण कहलाएगी आपतित किरण। इस क्यू बिंदु पर यानी कि आपतन बिंदु पर यदि हम ए बी पृष्ठ पर एक लंब खींचें तो वो लंब रेखा कहलाएगी अभिलंब। और इस अभिलंब और आपतित किरण के बीच का जो कोण होगा वो कहलाएगा अपतन कोण। अब जैसे ही प्रकाश की किरण इस PRISM पे आपतित होती है, चूंकि ये PRISM पारदर्शी माध्यम है, ये इसके अंदर प्रवेश कर जाएगी और यहाँ पर जो किरण मुड़ेगी उस किरण को हम कहेंगे अपवर्तित किरण, जिसे हम क्यू आर से दर्शा रहे हैं। ये किरण अभिलंब की ओर झुकेगी और जो कोण अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच में बन रहा है वो कहलाएगा अपवर्तन कोण। यहाँ पर जब ये किरण इस फलक ए सी पर आपतित होगी तो यहाँ पर फिर से इसका अपवर्तन होगा। इस आपतन बिंदु आर पर जब हम एक लंब खींचते हैं तो ये लंब रेखा कहलाती है अभिलंब इस एसी फलक के लिए। और प्रकाश की किरण यहाँ से फिर मुड़ जाती है और इस बार ये सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करेगी, इसलिए अभिलंब से दूर झुकेगी, यानी कि ये जो किरण आर एस है वो नीचे के डायरेक्शन में चली जाएगी। और इस किरण आर एस को हम कहते हैं निर्गत किरण, और अभिलंब और निर्गत किरण के बीच का कोण कहलाता है निर्गत कोण। और ये कोण जो अपवर्तित किरण और इस अभिलंब के बीच का बना, ये भी हम अपवर्तन कोण के नाम से जानते हैं और इन दोनों को हम डिफ्रेंशिएट करने के लिए आर वन और are to से इंडिकेट करते हैं। अगर ये PRISM नहीं होता तो ये किरण सीधे पी क्यू आगे की ओर निकलने वाली थी, यानी कि ये पी क्यू होते हुए इस यू रास्ते की ओर आगे निकलने वाली थी। लेकिन अब PRISM रखा है, इसलिए किरण बैंड हो गई है और आर एस मार्ग से निकल रही है। तो यहाँ पर जो आपतित किरण है और निर्गत किरण, इन दोनों की दिशा समान नहीं है, बल्कि निर्गत किरण की दिशा चेंज हो चुकी है। और इन दोनों किरणों के बीच में जो कोण बनता है, यानी आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच के कोण को हम दर्शाते हैं डेल्टा से, और इसे हम कहते हैं विचलन कोण।
अब हम अपतन कोण, निर्गत कोण, PRISM कोण, विचलन कोण, इन सब के बीच में संबंध ज्ञात करेंगे। इसके लिए हमने एक PRISM लिया है ए बी सी। इस PRISM में दो रिफ्रैक्टिंग सरफेस यानी कि अपवर्तक पृष्ठ हैं ए बी और ए सी, जिनका आधार है बी सी, और इन दो अपवर्तक पृष्ठ के बीच में कोण बन रहा है ए, यानी कि ए है PRISM कोण। अब यहाँ पर देखें तो पी क्यू एक किरण है जो कि इस PRISM पर आपतित हो रही है, यानी कि पी क्यू आपतित किरण है और क्यू जो है वो अपतन बिंदु है। अब हम इस अपवर्तक पृष्ठ ए बी पर एक लंबवत रेखा खींचेंगे एम ओ, और ये लंबवत रेखा अभिलंब का काम करेगी अपवर्तक पृष्ठ ए बी के लिए। अब इस पी क्यू आपतित किरण और अभिलंब एम ओ के बीच में जो कोण बन रहा है, यानी कि कोण पी क्यू एम, ये कोण है अपतन कोण, इसको हम दर्शाएंगे I one से। अब हम जानते हैं जब प्रकाश की किरण विरल से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अभिलंब के पास झुकती है। तो यहाँ पर भी ये जो पी क्यू किरण है अब इस PRISM के अंदर प्रवेश करेगी, यानी इस कांच में प्रवेश करेगी, तो ये अभिलंब के पास झुकेगी और इस किरण को हम दर्शा रहे हैं क्यू आर से, यानी कि क्यू आर अपवर्तित किरण है। यहाँ पर अपवर्तित किरण और अभिलंब के बीच का कोण हम ले रहे हैं आर वन से। अब यही किरण PRISM के दूसरे अपवर्तक पृष्ठ यानी कि ए सी से टकराएगी और जब ये ए सी से टकराएगी तो यहाँ पर ये आर बिंदु इस फलक के लिए अपतन बिंदु की तरह कार्य करेगा और इस अपतन बिंदु से फलक ए सी पर खींची गई लंबवत रेखा ये इस फलक ए सी के लिए अभिलंब की तरह कार्य करेगी, यानी कि एन ओ इस पृष्ठ ए सी का अभिलंब कहलाएगा। अब प्रकाश की किरण इस PRISM से बाहर निकलेगी, यानी कि कांच से वायु में प्रवेश करेगी, यानी कि सघन से विरल माध्यम में प्रवेश करेगी और इस स्थिति में प्रकाश की किरण अब अभिलंब से दूर झुकेगी, यानी कि जो किरण अब बाहर निकल रही है इस PRISM के आर एस, ये अभिलंब से दूर झुकी है, इसलिए ये नीचे की तरफ आ रही है। यहाँ पर अभिलंब और इस अपवर्तित किरण के बीच का कोण जो कि हम अभिलंब एन ओ के साथ देख रहे हैं, इसे हम are to से दर्शा रहे हैं। और जो किरण बाहर निकल रही है यानी कि किरण आर एस, ये PRISM से बाहर निकलने के कारण इसे हम निर्गत किरण का नाम देंगे। अब निर्गत किरण आर एस और अभिलंब एन ओ के बीच का कोण कहलाएगा निर्गत कोण, जिसको हम दर्शाएंगे आई टू से, यानी कि कोण एन आर एस बराबर आई टू।
यदि ये प्रिज्म नहीं होता तो जो आपतित किरण है PQ, ये सीधे के सीधे आगे निकल जाती, जिसको हम यहाँ पर डॉटेड रेखा से दर्शा रहे हैं। ये जो डॉटेड लाइन है आगे की ओर बढ़ती हुई PQ से, ये आपतित किरण की वास्तविक दिशा होती यदि ये प्रिज्म नहीं होता। ये प्रिज्म के होने के कारण ये किरण मुड़ गई है और बाहर निकलते हुए आर एस की दिशा में बाहर निकल रही है। यानी कि ये जो कोण है इन दो किरणों के बीच में, आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच में, ये कोण कहलाता है विचलन कोण, क्योंकि ये टोटल विचलन को बता रहा है आपतित किरण का। इसलिए यहाँ इस चित्र में देखें तो कोण यू टी एस ये होगा विचलन कोण, जिसको हम दर्शाते हैं डेल्टा से। अब इसी चित्र में हम देखें तो ये पी क्यू आगे की तरफ बाहर निकल रही है, यानी कि पी यू जो रेखा है और एम ओ ये दोनों एक दूसरे को कट कर रहे हैं, और जब दो रेखाएं एक दूसरे को कट करती हैं तो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स बराबर होते हैं। तो इस चित्र में यदि हम देखें, थोड़ा सा इसको हम जूम करके देखें तो यहाँ पर ये जो एंगल बन रहा है एम क्यू पी, ये बराबर होना चाहिए यू क्यू ओ के, यानी कि ये I one है तो इधर भी I one होगा। लेकिन हम देख रहे हैं इस कोण में दो हिस्से हैं, एक नीचे वाला हिस्सा जिसको हमने आर वन से दर्शाया है, तो ये बाकी वाला कोण होगा, यानी कि कोण टी क्यू आर, ये हो जाएगा I one minus R one. उसी तरह हम दूसरे फलक के लिए देखें तो ये जो किरण है टी एस, इसको अभिलंब कट कर रहा है एन ओ, और यहाँ पर भी दो रेखा एक दूसरे को कट करेंगी तो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स बराबर होंगे। तो यदि N R S I two के बराबर है तो इस चित्र में टी आर ओ भी आई टू के बराबर होना चाहिए। लेकिन ये जो अंदर का कोण बन रहा है टी आर ओ, ये दो भागों में बटा हुआ है। एक तो है क्यू आर ओ जिसको हमने are to का नाम दिया है, और दूसरा है क्यू आर टी। तो ये बचा वाला कोण क्यू आर टी ये बराबर हो जाएगा I two minus R two के, क्योंकि हमने आई टू में are to को हटा दिया है। तो इस प्रकार हमारे पास दो कोण और मिले, एक तो कोण टी क्यू आर बराबर I one minus R one और दूसरा है टी आर क्यू बराबर I two minus R two.
अब अपतन कोण, निर्गत कोण, विचलन कोण और प्रिज्म कोण, इन सब के बीच में संबंध निकालने के लिए हम एक एक स्टेप करके आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले हम त्रिभुज देखते हैं टी क्यू आर में। ये कौन सा त्रिभुज है? ये जो ऊपर बन रहा है यही त्रिभुज को हम लिए हैं। और हम जानते हैं किसी भी त्रिभुज में बाह्य कोण जो होता है वो अंदर के आंतरिक दोनों कोणों के बराबर होता है। मतलब जो बाह्य कोण है वो आंतरिक अपोजिट दो कोणों के योग के बराबर होगा। तो यहाँ पर बाह्य कोण बन रहा है ये यू टी एस और आंतरिक इसके दो कोण हैं, कोण टी क्यू आर और टी आर क्यू। तो हम इससे समीकरण लिखेंगे एंगल यू टी एस बराबर angle T Q R plus angle T R Q. Angle U T S क्या है? विचलन कोण। तो यहाँ पर हम लिखेंगे डेल्टा बराबर टी क्यू आर का मान लिखेंगे I one minus R one plus T R Q का मान लिखेंगे I two minus R two. अब बस समीकरणों को हल करते जाएंगे। तो यहाँ पर डेल्टा बराबर होगा, हम जो दो अपवर्तक कोण बन रहे थे उनको एक साथ ले लेते हैं और निर्गत कोण और आपतन कोण को एक साथ ले लेते हैं। तो I one plus I two एक ब्रैकेट में minus R one plus R two, इसको दे देते हैं समीकरण एक। अब हम दूसरा त्रिभुज देखते हैं, त्रिभुज ओ क्यू आर, मतलब ये नीचे वाला त्रिभुज। अभी हमने ऊपर वाला त्रिभुज लिया था, अब उसके जस्ट नीचे वाला त्रिभुज ले रहे हैं। हम जानते हैं किसी भी त्रिभुज में तीनों कोणों का योग 180 के बराबर होता है, तो यहाँ पर भी तीनों कोणों का योग हम 180 के बराबर करेंगे। इस त्रिभुज में कोण R1 plus R2 plus तीसरा कोण यानी कि क्यू ओ आर बराबर हो जाएगा 180, यानी कि कोण क्यू ओ आर बराबर होगा 180 minus R one plus R two. इसको हम दे देते हैं समीकरण दो। अब हम इसी चित्र में चतुर्भुज ए क्यू ओ आर लेंगे। हम जानते हैं एक चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 के बराबर होता है, तो चारों कोणों का योग करते हैं। यहाँ पर ये पहला कोण हम लेंगे प्रिज्म कोण यानी कि ए, दूसरा कोण है ए क्यू ओ प्लस कोण क्यू ओ आर प्लस कोण ओ आर ए, इन चारों को जोड़ेंगे तो ये बराबर होगा 360 के।
अब यहाँ देखते हैं A plus angle A Q O, ये कितना होगा, क्योंकि हम जान रहे हैं एम ओ ए बी पर खींचा हुआ अभिलंब है, तो ये कोण होगा 90 के बराबर, तो यहाँ लिख देंगे 90 प्लस ये जो कोण क्यू ओ आर है इसको अभी हमने समीकरण दो से देखा, इसका मान हो जाएगा 180 minus R one plus R two. Same यहाँ पर देखते हैं एंगल ओ आर ए, यहाँ पर एन ओ जो है वो ए सी फलक पर अभिलंब था, यानी कि वो कितने का कोण बनाएगा, 90 का, तो इस कोण को भी हम लिखेंगे 90। अब ये सबको जोड़ेंगे तो कितना होगा, 360। अब आगे हल करेंगे, A plus 90 और 90 को जोड़ने से होगा 180, तो 180 लिख दिए direct, plus 180 minus R one plus R two equal to three sixty. अब 180 प्लस 180 होगा 360, तो यहाँ पर लिखेंगे A plus 360 minus R one plus R two equal to three sixty. अब अ, हमको प्रिज्म कोण का मान एक साथ रखना और बाकी सबको समीकरण को, अ, में जितनी भी क्वांटिटीज़ है उसको हम लोग इक्वल टू के दूसरे पक्ष में ले जाते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे A equal to three sixty minus, ये 360 उधर जाएगा तो माइनस थ्री सिक्सटी, और ये R one plus R two minus sign के साथ है, ये भी इक्वल टू के साइड जाएगा तो plus R one plus R two. जब हम पक्षांतर करते हैं तो साइन भी चेंज हो जाते हैं। यहाँ हल करेंगे आगे तो हमको मिलेगा ए बराबर R one plus R two, इसको हम दे देते हैं समीकरण तीन, यानी कि दो अपवर्तक कोणों का योग किसके बराबर हो रहा है, प्रिज्म कोण के। अब यही आगे हम देखेंगे, इसका मान समीकरण एक में रखेंगे। समीकरण एक क्या था, डेल्टा बराबर I one plus I two minus R one plus R two. अब इस R one plus R two के जगह पर हम लिख देंगे ए और हमको मिलेगा डेल्टा बराबर I one plus I two minus A. और यहाँ से इस समीकरण से स्पष्ट है कि जो विचलन कोण का मान है वो अपतन कोण पर निर्भर करता है। अब इस समीकरण को और सिंप्लीफाई करें तो हम इस प्रकार लिख सकते हैं, delta minus A right hand side में है तो उसको हम लोग लेफ्ट हैंड साइड में लाएंगे, तो delta plus A equal to I one plus I two, यानी कि विचलन कोण और प्रिज्म कोण का योगफल अपतन कोण और निर्गत क-, कोण के योगफल के बराबर होता है।
और यही चारों में संबंध है। अब इस समीकरण से ये एक और चीज़ स्पष्ट है कि जो विचलन कोण का मान है वो तो आपतन कोण पे निर्भर कर रहा है। और ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में एक प्रैक्टिकल भी है जिसमें कि आपतन कोण और विचलन कोण के बीच में हमको संबंध ज्ञात करना है, आई डेल्टा ग्राफ बनाना है और इसकी सहायता से हमें न्यूनतम विचलन कोण का मान ज्ञात करना है। जब हम प्रयोग करते हैं तो प्रयोग द्वारा ये पाया गया है कि आपतन कोण का मान बढ़ाने से पहले तो विचलन कोण का मान घटने लगता है, फिर एक ऐसी स्थिति आती है कि आपतन कोण का मान बढ़ाने से विचलन कोण भी बढ़ जाता है। मतलब पहले तो विचलन कोण का मान घट रहा है, फिर विचलन कोण का मान बढ़ने लगा। तो विचलन कोण का वह मान जो सबसे कम हो उससे हम कहते हैं न्यूनतम विचलन कोण, जिसे हम इंग्लिश में एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन के नाम से जानते हैं और इसे हम दर्शाते हैं डेल्टा एम से, M for minimum and delta for deviation, इसलिए इसको दर्शाया जाता है डेल्टा एम से। और प्रयोग में यानी कि प्रैक्टिकल में हमको इस आई आपतन कोण और डेल्टा यानी कि विचलन कोण के बीच में ग्राफ बनाना होता है। ग्राफ की सहायता से ही हम इस न्यूनतम विचलन कोण का मान ज्ञात करते हैं और इस आई और डेल्टा के बीच के ग्राफ को हम आई डेल्टा ग्राफ के नाम से भी जानते हैं। और जब ये आई डेल्टा ग्राफ बनता है तो किस प्रकार दिखेगा? हम एक्स अक्ष में आपतन कोण का मान लेते हैं और वाई अक्ष में विचलन कोण का मान लेते हैं। प्रयोग में क्या पाया गया है? आपतन कोण बढ़ाने से विचलन कोण का मान शुरू में घटेगा, इसलिए जब हम लोग एक्स एक्सिस में आगे की ओर बढ़ेंगे पॉजिटिव डायरेक्शन में तो हम देखेंगे कि जो डेल्टा का मान है, विचलन कोण का मान है, पहले तो घट रहा है, उसके बाद आई को बढ़ाए एक स्थिति में आने के बाद तो विचलन कोण भी बढ़ने लगा। और इस प्रकार से सुंदर सा यू शेप का यानी कि पैराबोलिक ग्राफ हमको यहाँ पर देखने को मिलता है आई और डेल्टा के बीच में। और ये जो सबसे नीचे का मान है, लोएस्ट मान है डेल्टा का, इसे हम कहते हैं एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन यानी कि न्यूनतम विचलन कोण। यदि हम यहाँ पर देखें तो डेल्टा के संगत कोई भी कोई भी डेल्टा का मान हम ले रहे हैं तो उसके संगत आपतन कोण के दो मान होंगे, जिसको I1 और I2 से दर्शाया जा रहा है। इससे ये निष्कर्ष निकाला जाता है कि हम प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी यानी कि प्रकाश की उत्क्रमणीयता के सिद्धांत से जानते हैं कि यदि प्रकाश के मार्ग को पलटा जाए तो प्रकाश कितने बार भी अपवर्तन हो वो उसी मार्ग में वापस लौट जाता है। तो यहाँ पर भी ये सत्य है। यहाँ पर डेल्टा का मान वही है, लेकिन I1 और I2 दो अलग-अलग आपतन कोण हैं। इसका मतलब यदि इस चित्र में हम देखें तो PQ पहले आपतित किरण थी जिसका आपतन कोण I1 था और RS निर्गत किरण थी जिसका कोण I2 था।
यदि हम प्रकाश के मार्ग को पलट दें, यानी कि आर एस आपतित किरण बने, तो निर्गत किरण हो जाएगा क्यू पी, यानी कि आई टू बनेगा आपतन कोण और I one बन जाएगा निर्गत कोण। प्रकाश जिस मार्ग से आई थी उसी मार्ग से पलटकर वापस चले जाएगी। अब हम इस ग्राफ से एक और निष्कर्ष निकालते हैं। यदि हम न्यूनतम विचलन कोण की स्थिति में देखें तो यहाँ पर आपतन कोण का एक ही मान है। न्यूनतम विचलन कोण के संगत आपतन कोण का केवल एक ही मान होता है, यानी कि जब डेल बराबर डेल्टा एम हो, वहाँ पर आपतन कोण और निर्गत कोण दोनों ही बराबर होंगे, यानी कि I one बराबर होगा आई टू। इस प्रकार इस ग्राफ से हम निम्नलिखित निष्कर्ष निकाल सकते हैं। पहला, जब डेल बराबर डेल हो, यानी विचलन कोण न्यूनतम विचलन कोण के बराबर हो, तो उस स्थिति में I one बराबर आई टू होता है, यानी कि अपतन कोण बराबर निर्गत कोण होता है। अगर अपतन कोण और निर्गत कोण बराबर हुए, यानी कि दोनों ही अपवर्तक पृष्ठों में जो आपतित किरण है और निर्गत किरण है, दोनों का झुकाव एक ही होगा, दोनों बराबर कोण से झुके होंगे, यानी कि जो अंदर अपवर्तक कोण बन रहा है आर वन और are to, ये दोनों भी बराबर होंगे। इसका मतलब हम लिखेंगे आर वन बराबर are to. और यदि आधार है जो प्रिज्म के, इनके दोनों कोण बराबर हुए, उस कंडीशन में जो अपवर्तित किरण है वो आधार के समांतर हो जाएगी। और इस प्रकार का चित्र हमको देखने को मिलेगा कि आपतित किरण और निर्गत किरण दोनों एक ही कोण में झुके हैं और जो अपवर्तित किरण है वो आधार के समांतर होगी। अब हम इन्हीं निष्कर्षों से प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक का सूत्र निकालेंगे। हम जानते हैं किसी भी पदार्थ का अपवर्तनांक स्नेल के नियम से म्यू बराबर होता है sine i upon sine r. अब हम साइन आई और साइन are का मान यदि सूत्र में रख दें तो इससे हमें प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात हो जाएगा। निष्कर्षों के अनुसार न्यूनतम विचलन की स्थिति में, यानी कि जब डेल बराबर डेल एम होगा, तो दो चीज़ें हमने पाई, आई बराबर I one, इसको हम लोग आई के बराबर मान लेते हैं, और दूसरा आर वन बराबर are to, इसको हम आर के बराबर मान लेते हैं। अब यही मान समीकरण चार में हम रखेंगे जो हम व्यंजक ज्ञात करते समय लिए थे। समीकरण चार क्या था? डेल बराबर I one plus I two minus A.
अब इसमें हम I one बराबर आई टू बराबर आई रख देते हैं, तो यहाँ से डेल बराबर डेल एम रखने पर हमें प्राप्त होगा del M equal to two I minus A. और यहीं से अगर पक्षांतर करते हैं तो हम देखेंगे डेल एम प्लस ए बराबर टू आई और आई बराबर मिलेगा A plus del M upon two. ये अपतन कोण का मान ज्ञात हो गया। समीकरण तीन से R one plus R two बराबर ए मिला था। अब आर वन बराबर are to बराबर आर रख देने पर ए बराबर टू आर हो जाएगा और आर का मान होगा ए अपॉन टू। इसे हम स्नेल के नियम में रख देते हैं, यानी कि अपवर्तनांक म्यू बराबर अब होगा sine del M plus A upon two upon sine A upon two, और यही है PRISM के पदार्थ के अपवर्तनांक का सूत्र। यदि हमने जो PRISM लिया है वो बहुत ही पतला है, यानी कि दोनों पृष्ठों के, यानी कि दोनों अपवर्तक पृष्ठों के बीच में जो कोण है यानी PRISM कोण, वो बहुत ही कम है। उस कंडीशन में डेल एम का मान भी बहुत कम होगा। उस कंडीशन में हम देखें तो ये जो फॉर्मूला है sine del M plus A upon two, ये भी हो जाएगा del M plus A upon two के बराबर, क्योंकि साइन का, साइन में यदि कोई कोण ले रहे हैं और उसका मान बहुत कम है तो वो उस कोण के बराबर ही होता है। जैसे हम जानते हैं साइन ज़ीरो बराबर ज़ीरो होता है, तो यहाँ पर भी ये sine del M plus A upon two बराबर हो जाएगा del M plus A upon two. अब साइन ए अपॉन टू भी हो जाएगा ए अपॉन टू, और इस मान को इस अपवर्तनांक सूत्र में रखने पर हमको मिलेगा म्यू बराबर del M plus A upon two upon A upon two. Two और टू कैंसिल करेंगे तो म्यू बराबर होगा del M plus A upon A. अब इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा म्यू ए बराबर डेल एम प्लस ए और डेल एम बराबर होगा mu A minus A. A common लेने पर डेल एम बराबर ए ब्रैकेट के अंदर म्यू माइनस वन, और ये संबंध है न्यूनतम विचलन कोण, PRISM कोण और PRISM के पदार्थ के अपवर्तनांक में। यानी कि जो न्यूनतम विचलन कोण का मान है वो निम्न कारणों पर निर्भर करता है। पहला तो PRISM के कोण पर। कैसे निर्भर करता है? समानुपाती सूत्र से समझ में आ रहा है हमें, यानी कि PRISM कोण अधिक होगा तो न्यूनतम विचलन कोण का मान भी अधिक होगा। दूसरा, PRISM के पदार्थ के अपवर्तनांक पर।
किस प्रकार संबंध है यहाँ पे? डेल एम समानुपाती होगा म्यू माइनस वन के, यानी कि प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक यदि अधिक हुआ तो न्यूनतम विचलन भी अधिक होगा, और प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक यदि कम हुआ तो न्यूनतम विचलन का मान भी कम होगा। तीसरा कारक है प्रकाश के रंग पर। यह किसी समीकरण में नहीं दिख रहा है, लेकिन हम जानते हैं कि अपवर्तनांक संबंधित है तरंग दैर्ध्य से, यानी कि प्रकाश के रंग से। जिस प्रकाश के रंग का तरंग दैर्ध्य कम होता है उसके लिए अपवर्तनांक अधिक होता है, और अपवर्तनांक अधिक होगा तो न्यूनतम विचलन कोण भी अधिक हो जाएगा, यानी कि बैगनी रंग के लिए न्यूनतम विचलन कोण का मान अधिक होगा और लाल रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, यानी कि उसका अपवर्तनांक कम होता है, यानी कि उसका न्यूनतम विचलन कोण भी कम होगा।